So welcome to my channel, this is nayanjeet Singh and you are watching TechByte. तो दोस्तों I am so sorry कि मैंने लास्ट वन ईयर से इसमें कोई वीडियो मैंने इस चैनल पर अपलोड नहीं किया है और आप लोग मेरे वीडियोस को काफ़ी पसंद कर रहे हो, काफ़ी लोग अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं, तो इसके लिए so very very thank you to you. तो मैंने uh, काफ़ी लोगों के कमेंट्स देखने के बाद मैंने रियलाइज़ किया कि क्यों ना इस वीडियो सीरीज़ को फिर से कंटिन्यू किया जाए और I will try और not try, मैं अब ये करूँगा कि आप लोगों के लिए दो या तीन वीडियो वीकली मैं अपलोड करूँ, ठीक है, इस सीरीज़ के साथ, तो ताकि जो भी लोग मेरे सीरीज़ को पसंद कर रहे थे उनको एक जो चीज़ है वो कंटिन्यू मिले, ठीक है। तो टाइम को वेस्ट ना करके हम लोग टॉपिक पे आते हैं। तो लास्ट जो मैंने वन ईयर पहले जो मैंने वीडियो अपलोड किया था which is server core installation configuration, और अगर आप ये फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लेलिस्ट में जाएं और वीडियो को स्टार्टिंग से देखें, जो भी मेरी सीरीज़ है फ्रॉम the starting से देखें तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, क्योंकि अगर डायरेक्टली आप इस वीडियो को पे आएंगे, अगर जो अगर आप बिगिनर्स हैं तो आपको आ, कुछ समझ में आए, कुछ चीज़ें समझ में ना आए, ठीक है। और जो लोग वीडियोस को देख रहे हैं या जिनको ऑलरेडी पहले से नॉलेज है उनके लिए बेस्ट है। तो बेसिकली जो हम RODC को डिस्कस करेंगे, ठीक है, मैं वो तरीके बताऊंगा जो हम लोग एक्चुअल में रियल प्रोडक्शन में यूज़ करते हैं, ठीक है। तो RODC का जो यूज़ है which is read only domain controller, ठीक है, read only domain controller controller, ठीक है। तो नाम से ही पता है which is a read only, ठीक है। रीड ओनली का मतलब ये आपका ऐसा Domain Controller होगा जो कि आपके मेन प्राइमरी Domain Controller का बैकअप होगा, बट जो उसका database होगा वो ओनली फॉर रीड ओनली, ठीक है। सो इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है, ठीक है, और इसको हम कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं वो मैं बता रहा हूँ, ठीक है। सो मान के चलें कि आपका एक ऐसा ब्रांच ऑफिस है, ठीक है, जहाँ पे आपको एक active directory सर्वर को डिप्लॉय करना है, ठीक है, और सॉरी active directory सर्विसेज को यानी एक Domain Controller को डिप्लॉय करना है, राइट, एडीडीएस सर्विसेज को या Domain Controller को, तो आपको डिप्लॉय करना है। अब डिप्लॉय करने के बाद हो सकता है कि यहाँ पे जो आपका यूज़र है, जो कि जो IT का इंजीनियर है, जो भी है, आप उसको ट्रस्ट नहीं करते, ठीक है, आप नहीं चाहते कि किसी भी तरह की चेंजेस यहाँ पे कोई करे, ठीक है। तो इस तरह के केस में आप यहाँ पे क्या करोगे, एक RODC डिप्लॉय करोगे, ठीक है, जिससे क्या होगा कि यहाँ का यूज़र कुछ भी चेंजेस जो है Domain Controller के अंदर नहीं कर सकता, ठीक है। तो इसको डिप्लॉय करने का रीज़न यही है कि आपके नेटवर्क में किसी भी तरह का कोई चेंजेस आपके जो जूनियर इंजीनियर वो ना करे, ठीक है, इसलिए हम लोग RODC को डिप्लॉय करते हैं, ठीक है। सो अब डिप्लॉय करने के दो मेथड है, ठीक है, मैं वो मेथड बता रहा हूँ जो एक्चुअल में हम लोग इन रियल प्रोडक्शन करना चाहिए। अब मान के चलें कि ब्रांच ऑफिस है आपका दिल्ली में, ठीक है। और एक है ऑफिस आपका दिल्ली में ही मान के चलते हैं, दिल्ली के किसी अदर लोकेशन पे, ये दिल्ली में आ, किसी लोकेशन वन पे है, मैं यहाँ पे लोकेशन वन मेंशन कर देता हूँ, ये लोकेशन वन पे है। और ये आपका एक और ब्रांच ऑफिस है, ठीक है, जो कि लोकेशन टू में है, ठीक है, दिल्ली के किसी अदर लोकेशन पे। और यहाँ पे आप बैठते हैं और यहाँ पे आपका मेन Domain Controller रखा हुआ है जो प्राइमरी Domain Controller है, ठीक है। और आपको ब्रांच ऑफिस में आपको ये Domain Controller डिप्लॉय करना जो कि RODC है। तो दो मेथड है, एक तो ये मेथड है कि आप इस सिस्टम पे जाएं, फिजिकली जाएं, ठीक है, फिजिकली जाएं। और फिजिकली जाने के बाद आपको यहाँ पे अपना यूज़र नेम पासवर्ड यूज़ करके आपको इसके ऊपर RODC को डिप्लॉय करना है, ठीक है। एक तो ये मेथड हो गया, तो उस मेथड को हम लोग बोलते हैं non stage method, M E T H O D. So this a non stage method. Non stage method के अंदर क्या होता है कि आप फिजिकली उस ब्रांच ऑफिस में जाएं और आप RODC को डिप्लॉय करें, ठीक है, विद your credential, ठीक है, विद your credential, जिसमें आपके पास फुल राइट्स होते हैं, ठीक है, आपके पास फुल राइट्स है, आपके पास पूरे एडमिन के प्रिविलेज है, आप वहां पे जाके आप अपने यूजर आईडी पासवर्ड से आप उस पर RODC डिप्लॉय कर सक, कर सकते हैं। एक तो ये तरीका हो गया, इसको बोलते हैं हम नॉन स्टेज मेथड। एक होता है स्टेज मेथड, और ये मेथड हम लोग यूज करेंगे। स्टेज मेथड के अंदर क्या है कि आपको वहां पे जाने की जरूरत नहीं है और ना ही आपको वहां पे कोई एडमिन के यूजर आईडी की पासवर्ड की रिक्वायरमेंट है। Without any admin user password के भी, मतलब not password, I am talking about कि विदाउट एनी एडमिन प्रिविलेज के भी आप RODC डिप्लॉय कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको एज अ सिस्टम एडमिन कुछ कॉन्फ़िगरेशन पहले से प्री सेटअप करना होगा। उसके बाद आप जो वहां पे जो यूजर बैठा हुआ है, ठीक है, ये मान के चलते एक ऐसा इंजीनियर है, डेस्कटॉप सपोर्ट इंजीनियर है, आप इसको क्या करेंगे, एक यूजर आईडी बना के देंगे जिसमें किसी भी तरह की कोई एडमिन राइट्स नहीं होंगे, ठीक है। और उस यूजर को ये बस आपको बोलना है कि भैया RODC डिप्लॉय करना है, इतना तो ऑलरेडी सबको आता ही होगा, ठीक है, कैसे डिप्लॉय करते हैं, नहीं हो तो आप उसको गाइड कर सकते हैं, लेकिन आपको वहां पे जाने की जरूरत नहीं है, किसी भी तरीके के एडमिन की पासवर्ड की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो इसको हम लोग कहते हैं, कहते हैं स्टेज मेथड। तो हम इसी मेथड को यूज करेंगे क्योंकि ये तो ईजी है, आप जाओ अपने यूजर आईडी पासवर्ड यूज करो और RODC डिप्लॉय करो। और अगर सारा काम आप ही करोगे तो जूनियर इंजीनियर क्या काम करेंगे, राइट। तो हम सर्वर एडमिन पे काम कर रहे हैं, जो जूनियर इंजीनियर हैं उनको हम ये राइट्स देंगे, लेकिन उस यूजर को किसी भी तरह के एडमिन के राइट्स नहीं देंगे। बस एक लोकल, एक नॉर्मल डोमेन यूजर क्रिएट करेंगे और उस डोमेन यूजर को हम अलाउ करेंगे कि वो क्या करे, RODC डिप्लॉय करे, ठीक है। तो इसके लिए मैंने जो लैब सेटअप है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो मेरे पास जो मेरा Domain Controller है, ठीक है, ये मेरा मेन Domain Controller है। थोड़ा लैब समझा दूं आपको ताकि ईजी रहे चीज़ों को समझने में। सो Domain Controller जो है मेरा, ठीक है, प्राइमरी Domain Controller बेसिकली, ठीक है। सो मेरे डोमेन का नाम है डोमेन का नाम जो है which is my lab dot local, ये मेरे डोमेन का नाम है, राइट। सो आईपी एड्रेस जो है मेरे सर्वर का which is one ninety two one sixty eight one dot forty nine, I hope so यही होगा, मेरे को एक बार चेक करना होगा, let me check, yes it is one forty nine. So one dot forty nine, one ninety two, one sixty eight, one dot forty nine, ये मेरे इस सर्वर का आईपी है, राइट। uh, मैं थोड़ा सा लैब को और बेटर समझाने के लिए what I am doing here कि मेरे पास ये दो सर्वर हैं, एक सर्वर ये रहा, एक सर्वर ये रहा मेरे नेटवर्क में। ये मेरा मेन Domain Controller है, ठीक है, प्राइमरी Domain Controller, ठीक है, जो कि दिल्ली के लोकेशन मान के चलते वन में है और ये दिल्ली के लोकेशन टू है, और इसी सर्वर को मुझे RODC बनाना है, ठीक है। तो इस डीसी का आईपी है one ninety two one sixty eight one dot forty nine, ये मेरा आईपी एड्रेस है, this is my IP address. और डीएनएस के अंदर जो एड्रेस है which is one ninety two one sixty eight one dot, यही आईपी मैंने एज डीएनएस यूज किया हुआ है। अभी के लिए अगर आपको डीएनएस में कंफ्यूजिंग है तो प्लीज़ उसके लिए थोड़ा वेट करें, मैं डीएनएस को इन डिटेल में समझाऊंगा। अभी के लिए आपको ये समझना है जो मेरा Domain Controller है, जो आईपी इसकी होगी वही इसके डीएनएस में होगा। अब ऐसा क्यों है, आ, इसको मैं आगे डेफिनेटली जब हम डीएनएस पे आएंगे तब उसको इन डिटेल में समझेंगे, ठीक है। सो अब ये जो मेरा सर्वर है, ये सर्वर का जो डोमेन था वो है मेरा माई लैब डॉट लोकल, ठीक है, और यही मेरा active directory वाला सर्वर है, ठीक है। अब ये जो मशीन है, इस मशीन का नाम है RODC, मैं आपको दिखा देता हूँ, दिखा भी दूंगा। और ये मशीन अभी वर्क ग्रुप पे है, ठीक है, I am talking about this server, this one. तो ये वर्क ग्रुप पे है, इसका नाम भी RODC है और इस सर्वर की आईपी है one ninety two one sixty eight and one ninety two one sixty eight one dot two fifty, I think so यही रखा हुआ मैंने, यस। सो टू फिफ्टी इसकी आईपी है और इसके डीएनएस के अंदर जो मैंने आईपी एड्रेस दिया हुआ है वो मेरे प्राइमरी Domain Controller का आईपी, ठीक है। तो यहाँ पे तो प्राइमरी Domain Controller, जो मेरा प्राइमरी Domain Controller है इसी की आईपी मैंने इसके डीएनएस में दिया है, और जो मेरा RODC है इसके डीएनएस में भी मैं अपने प्राइमरी Domain Controller की आईपी ही प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। इतना काम करना है आपको। वर्क ग्रुप पे है, कोई इंस्टॉलेशन नहीं, सिर्फ मैंने इसके ऊपर विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम जो 2016 है वो install किया है। नेम मैंने इसका RODC दिया है, इसके अलावा और आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर है और कुछ नहीं है, ठीक है। हमें कुछ सेटिंग इस मेन Domain Controller पे करना रहेगा और उसके बाद मैं एक यूजर create करूंगा, ठीक है। मान के चलते हैं यहाँ पे जो यूजर है उसका नाम मैं मान के चलता हूँ जैक है, ठीक है, ये जैक है, ये एक डेस्कटॉप सपोर्ट इंजीनियर है, ये एक लेवल एल वन इंजीनियर है, ठीक है, मान के चलते हैं। तो जैक को मैं क्या करूँगा, प्रिविलेज दूंगा कि जैक क्या कर सके, इस के ऊपर RODC इंस्टॉलेशन परफॉर्म कर सके, ठीक है। लेकिन जैक के पास किसी भी तरह का कोई एडमिन राइट्स नहीं होगा, फिर भी वो RODC इजीली डिप्लॉय करता है, जिससे आपका हेडेक कम हो जाएगा कि आपको वहां जाने की जरूरत नहीं है और आपका सक्सेसफुली उस लोकेशन पे RODC डिप्लॉय हो जाएगा। बेनिफिट क्या होगा वो हमने देख लिया कि इसमें जो जैक है वो किसी भी तरह के कोई चेंजेस नहीं कर सकता, पहली चीज। दूसरा बेनिफिट भी मैं आपको मैं बाद में बताऊंगा कि इसका यूज क्या है, क्यों हम लोग उस लोकेशन पे RODC को डिप्लॉय कर रहे हैं और उसका बेनिफिट क्या होगा, राइट। सो नाउ तो हम सबसे पहले डोमेन कंट्रोल पे चलते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। This is my domain controller, ये मेरा Domain Controller है। और मैं एक काम करता हूँ, मेरे को यहाँ पे एक सेकेंड दीजिए, मैं पेन ले लेता हूँ ताकि मैं आपको इजीली स्क्रीन के ऊपर लिख के बता सकूँ सारी चीज़ें, ठीक है। एक सेकेंड, बार बार पेंट पे आना पॉसिबल नहीं होता है। सो या सो you can see, ये जो मेरा सर्वर है, ठीक है, ये मेरा सर्वर है मेन Domain Controller, ठीक है, ये मेरा मेन Domain Controller जिसकी आईपी वन डॉट फोर्टी नाइन है, मतलब one ninety two one sixty eight one dot forty nine, ठीक है। और ये मेरा Domain Controller कैसे है, तो मैं अगर आपको इस पे सर्वर मैनेजर पे लेके जाऊं, if I go to server manager, so ये सर्वर मैनेजर है, यहाँ पे टूल पे जाएं और यहाँ पे देखिए active directory की सारी सर्विसेज आ रही है। तो ये मेरा मेन Domain Controller है। और जो मेरा 250 यानी 250 वाला जो सर्वर है, ये वाला, ये मेरा एक वर्क ग्रुप मशीन है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, आप माई कंप्यूटर पे चलें, राइट क्लिक, प्रॉपर्टी पे आ जाएं, सो <coughs> सॉरी, सो ये देखिए इसका नाम जो है RODC है और ये वर्क ग्रुप पे है, ठीक है। दूसरी चीज, इसका आईपी एड्रेस भी मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने क्या कॉन्फ़िगर किया हुआ है जो उससे मैंने आपको बताया था। ये मेरा, इसी को मुझे RODC बनाना है, ठीक है। तो अभी तो मैंने फिजिकली एक्सेस किया हुआ है, बट मैं आपको आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर, देखिए यहाँ पे आईपी एड्रेस 250 है, ठीक है। और जो डीएनएस के अंदर आईपी एड्रेस है वो 49 है और सेकेंडरी डीएनएस के अंदर मैंने इसी का ही आईपी मैंने दे दिया है, ठीक है। अभी आप जैसा मैं चीज़ को कह रहा हूँ वैसे ही फॉलो कीजिए। अभी हम लोग इंस्टॉलेशन सीख रहे हैं, ठीक है, कैसे RODC को डिप्लॉय करना है। डीएनएस के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे बाद में। अभी के लिए अगर मैं इस डीएनएस को हटा भी दूं कोई फर्क नहीं पड़ता लास्ट वाले वन को, लेकिन प्राइमरी डीएनएस आपका मेन Domain Controller की आईपी ही होनी चाहिए, ये आपको माइंड में रखना है। सेकेंडरी के अंदर मैंने इसी की आईपी को दे दिया क्योंकि ये भी एक तरह से मेरा Domain Controller ही तो होगा, RODC होगा, बट एक्चुअली मेरा Domain Controller ही है, तो इसलिए मैं इसकी आईपी इसमें मैं दे देता हूँ।
ठीक है। अगर आपको इसके बारे में नहीं समझ में आ रहा है मुझे कमेंट में बताएं, मैं आपको इन डिटेल में इसकी वीडियो नेक्स्ट में जब बनाऊंगा, मैं जब टाइम आएगा तो मैं उसमें इस चीज़ को क्लियर करूंगा, ठीक है। सो आईपी एड्रेस मैंने दिखा दिया आपको मैंने, और ये सिस्टम अभी किसी भी तरह की कोई कॉन्फ़िगरेशन नहीं है। अगर मैं इसके सर्वर मैनेजर पे लेके जाऊं तो वर्क ग्रुप पे कुछ भी इंस्टॉलेशन नहीं किया है, ठीक है। पूरा हमें फ्रेश इंस्टॉलेशन करना है इसके ऊपर। सर्वर मैनेजर पे जाएं, टूल पे जाएं, कुछ भी नहीं है, ब्लैंक है। सो, सबसे पहले RODC डिप्लॉय करने के लिए इसमें ADDS सर्विसेज को पहले install करना रहेगा। तो आपको ऐड फीचर्स पे जाना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ से रोल बेस पे ही रखना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे सर्वर रोल में active directory domain services second वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, active directory डोमेन सर्विसेज, इस पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है आपको, देन नेक्स्ट पे क्लिक करना है, नेक्स्ट करना है और install, ठीक है। तो अब ये इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा थोड़ी देर में, तो वेट करते हैं इसके इंस्टॉलेशन का, ठीक है। तो ये हार्डली दो से तीन मिनट टाइम लेगा, depend on the computer configuration. अगर आपकी कॉन्फ़िगरेशन बेटर है तो it will take fast, but some time it will take slow, वो दो से तीन मिनट चार मिनट लग जाता है, ठीक है। तो जब तक ये एक्चुअल में इंस्टॉलेशन कंप्लीट होता है मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ ताकि वीडियो जो है काफ़ी लेंथी ना बने। तो जैसे कि आप सामने देख सकते हैं मेरी जो इंस्टॉलेशन है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे आ, इसको प्रमोट करना है एज अ RODC, ठीक है। आ, लेकिन मैंने आपको जैसे बताया था कि हमें सबसे पहले जो मेरा मेन Domain Controller है वहाँ पे कुछ सेटिंग्स करने रहेंगे, उसके बाद ही मैं ये सारी चीज़ें कर सकता हूँ। तो अभी मैंने इस पे जस्ट आके इस 250 वाले सर्वर पे जो 250 सर्वर था उस पे मैंने एक सर्विसेज install की, active directory डोमेन सर्विसेज। अब मैं वापस अपने Domain Controller पे जाऊंगा और वहां पे जाके करूंगा कुछ चेंजेस, ठीक है। क्योंकि मुझे यहाँ पे अपने यूजर नेम पासवर्ड का यूज नहीं करना एज अ सिस्टम एडमिन, मैं उस जूनियर इंजीनियर का जो यूजर नेम होगा उससे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आ, अपने Domain Controller पे आता हूँ। ये मेरा मेन Domain Controller है, प्राइमरी Domain Controller, जिसमें फुल एक्सेस है, रीड एंड राइट दोनों। तो मैं इसके यूजर्स एंड कंप्यूटर में जाऊंगा, ठीक है। टूल में जाके आपको active directory users and computers पे जाना है, ठीक है। और उसके बाद आपको एक यूजर create करना है, ठीक है। So I will go to that machine. So यहाँ पे मेरे पास कोई OU नहीं है, तो मैं फिलहाल के लिए क्या करता हूँ, OU के बारे में इन डिटेल में बाद में हम डिस्कस करेंगे। सो यूजर्स के अंदर आके मैं एक यूजर बना लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। न्यू एंड देन यूजर, जैसे कि हमने जैक नाम से बनाना था, सी जे ए सी के, सेम मैं यहाँ पे भी जे ए सी के नाम से बना दूंगा जैक। पासवर्ड मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ A S T F at the rate one two three four, A S T F at the rate one two three four, ठीक है। सिंपल सा पासवर्ड रखते हैं और नेक्स्ट एंड फिनिश। सो मैंने जैक नाम का यूज़र बनाया, इसमें किसी भी तरह का कोई राइट्स नहीं है। डबल क्लिक करके मेंबर पे जाएं आप, मेंबर ऑफ पे, तो यहाँ पे जाके देखें डोमेन यूज़र बाय डिफॉल्ट जितने भी यूज़र्स आप क्रिएट करोगे वो डोमेन यूज़र का बाय डिफॉल्ट मेंबर होता है, ठीक है। वीडियो थोड़ी सी लेंथी हो सकती है गाइस, क्योंकि चीज़ें मैं डिटेल में डिस्कस करूँगा तो ऑब्वियसली आपको थोड़ी सी वीडियो लेंथी लग सकती हैं, लेकिन अगर आपको चीज़ें जो हैं अच्छे से समझनी है तो ऑब्वियसली आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा, ठीक है। तो I hope कि अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, ठीक है, क्योंकि अगर चीज़ें आप स्किप करेंगे तो आपको चीज़ें आगे समझ में नहीं आएंगी, ठीक। तो मैंने यहाँ पे जैक नाम का यूज़र बना चुका हूँ और यहाँ पे किसी भी तरह के इसके ऊपर राइट्स नहीं है। अब मैं क्या करूँगा, अपने इस आ, ये जो मेरे यहाँ पे यूजर्स है कंप्यूटर में जब मैंने ओपन किया तो यहाँ पे एक Domain Controller का एक ओयू बना हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे एक डीसी जो नाम है, जो मेरा मेन Domain Controller ये दिखा रहा है, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे क्या करना है, राइट क्लिक करके यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है, देखिए ना यहाँ पे लिखा ना pre create read only domain controller account. ये चीज आपको खुद करना है, मतलब एज अ मैं सिस्टम एडमिन हूँ, ये चीजें मुझे पहले से प्री कॉन्फ़िगर करना है, पहले से अपने Domain Controller के ऊपर। और उस यूजर को जो कि जैक दूसरे लोकेशन पे बैठा हुआ है उसको क्या करना रहेगा वो हम लोग वहां पे जाके करेंगे, ठीक है। लेकिन मैं अभी बैठा हूं मेन Domain Controller पे, ठीक है। और यहाँ पे बैठ के मैं क्या कर रहा हूँ, फिलहाल मैं अपने जो प्री इंस्टॉलेशन है उसको मैं पहले से तैयार कर रहा हूँ, ताकि मुझे वहां पे जाके अपने क्रेडेंशियल यूज ना करना पड़े और ना ही मुझे वहां जाना पड़े, राइट। सो इसलिए ये प्री इंस्टॉलेशन स्टेज होती है। और जो मेथड हम यूज कर रहे हैं वो स्टेज मेथड, क्योंकि स्टेज मेथड के अंदर आपको जाने की जरूरत नहीं, आपको कोई एडमिन के यूजर की एक्सेस की रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई पासवर्ड डालने की जरूरत नहीं है, आप एक नॉर्मल यूजर से ये चीज परफॉर्म करवा सकते हैं। तो we are using stage method, ठीक है। सो यहाँ पे प्री create Read Only पे जाएंगे, यूज द एडवांस मोड पे इंस्टॉलेशन पे आके नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे जो ऑप्शन है which is my current login in credential my lab dot administrator. अब इसका मतलब क्या है, देखिए एक्चुअल में जो Read Only इंस्टॉलेशन होनी है बैकग्राउंड में, वो इंस्टॉलेशन करने के लिए आपको एडमिन प्रिविलेज की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। सो यहाँ पे आपको एडमिनिस्ट्रेटर के साथ ही जाना है। देखिए मैंने यहाँ पे दो चीजें बताई हैं कि यूजर जब RODC को install करेगा तो वहां पे सिर्फ उसकी आईडी पासवर्ड से चल जाएगा, ठीक है, वो जब वहां पे देखेंगे, लेकिन बैकग्राउंड में तो एडमिन के राइट्स चाहिए ही होंगे, ठीक है। तो इसीलिए मैं यहाँ पे इस वाले ऑप्शन के साथ जाऊंगा, my current login credential will be my administrator, ठीक है। इसके साथ जाएंगे और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, क्योंकि बैकग्राउंड में जो चीजें होंगी वो एडमिनिस्ट्रेटर करेगा, ठीक है। सो नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे कंप्यूटर नेम, एक्चुअल में जिसको आप RODC बनाना चाहते हो, तो मुझे अपने RODC वाले सर्वर पे जाना होगा, उसका नाम चेक करा देता हूँ आपको, वही नाम मुझे यहाँ पे देना होगा, ठीक है, क्योंकि अभी वो सिस्टम किस में है, वर्क ग्रुप में है। तो जैसे उसके ऊपर मैं डोमेन इंस्टॉलेशन करूंगा तो वो क्या बन जाएगा, RODC, और वो डोमेन का मेंबर भी बन जाएगा। तो मुझे सबसे पहले ये जो मेरा 250 सर्वर है इसका नाम मैंने जैसे कि आपको बताया था RODC मैंने दिया हुआ, तो आपको दिखा भी देता हूँ। So computer name is RODC, यही सेम नाम आपको वहां पे देना है, क्योंकि मुझे इसी के ऊपर RODC install करना है और इसी के ऊपर मैं प्री इंस्टॉलेशन करवाऊंगा। तो इसीलिए मैं अपने जो मेरा मेन Domain Controller है ये 49, इस पे मुझे क्या करना होगा, अपने उस RODC वाले सर्वर का नाम डालना होगा यहाँ पे। सो नाम क्या था, RODC। तो इस कंप्यूटर का नाम जैसे उसके ऊपर मैं RODC install करूंगा वो रीबूट होने के बाद ऑटोमेटिकली डोमेन का मेंबर भी बन जाएगा, ठीक है। So I will say the RODC, उसी कंप्यूटर का नाम देना है आपको, नेक्स्ट करना है यहाँ से। यहाँ पे साइट एंड सर्विसेज जो डिफॉल्ट आ रहा है इसी के साथ जाना है अभी आपको, क्योंकि साइट एंड सर्विसेज के लिए मेरे पास एक अलग से लेक्चर हम लोग डिस्कस करेंगे, तब हम साइट एंड सर्विसेज को डिस्कस करेंगे, ठीक है, इन डिटेल में। तो अभी के लिए आपको कोई चिंता की करने की जरूरत नहीं है, जो आ रहा है एज it is इसके साथ नेक्स्ट करें। और एग्जामिनाइन एग्जामाइन कर रहा है ये डीएनएस की कॉन्फ़िगरेशन को, तो ये पहले से ही प्री रिक्विटीज जो होती हैं या प्री कॉन्फ़िगर मेथड होता है वो पहले से स्टोर करके रख लेता है। तो वेट करते हैं, it will take only one minutes maximum. Okay, तो इसको कंप्लीट होने में ऑलमोस्ट थ्री मिनट्स लग गए हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो डीएनएस सर्वर है, ग्लोबल कैटलॉग सर्वर है और Read Only Domain Controller है, ये पहले से ही देखिए ग्रे आउट आ रहा है, ठीक है। तो जब भी हम active directory को install करते हैं तो डीएनएस की सर्विसेज, ग्लोबल कैटलॉग की सर्विसेज पहले से install होती है, ठीक है। आप चाहे तो उसको अनचेक कर सकते हैं, लेकिन active directory जो है विदाउट डीएनएस वर्क नहीं करता है, तो आपको इनको अनचेक नहीं करना है, ये डिफॉल्ट ही रहने देना है, ठीक है। लेकिन देखिए आप यहाँ पे जो RODC है ये पहले से चेक आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आपको नेक्स्ट करना है। अच्छा, ये जो मेथड है, ये जो आपका पॉपअप आया है, इसमें क्या है कि आप RODC के अंदर पासवर्ड को ना, पासवर्ड को क्या करा सकते हैं, कैशे करवा सकते हैं, ठीक है। अब RODC जो है एक ऐसा सर्वर है जिसमें database जो होगा वो रीड ओनली होगा, ठीक है। और इसके वजह से आपका जो भी जो ग्रुप है, जैसे एडमिनिस्ट्रेटर ग्रुप हो गया, सर्वर ऑपरेटर ग्रुप हो गया, बैकअप ऑपरेटर हो गया, ये सारे स्पेशल ग्रुप होते हैं जिनके ऊपर कुछ ना कुछ एडमिन्स या कुछ ना कुछ डेलीगेशन राइट्स होती हैं, ठीक है। तो इनके पासवर्ड कैशे ना हो इसके अंदर, क्योंकि ऑब्वियसली Read Only database है, आप, आप ट्रस्ट नहीं कर सकते उस, उस ब्रांच ऑफिस के ऊपर कि आपके उस डेटा को कोई मैनिपुलेट कर दे या किसी भी तरह कोई हैकिंग हो जाए, कुछ हो जाए, तो जिसके वजह से आप किसी भी तरीके की पासवर्ड को आप यहाँ पे कैशे नहीं करा सकते। अब देखिए सारे जो कैशे हैं वो डिनाई हैं, सिर्फ एक ग्रुप है जो कि अलाउ पासवर्ड रेप्लिकेशन ग्रुप। इसको हम इन डिटेल में डिस्कस करेंगे नेक्स्ट पार्ट में, मैं इसके बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा कि इसका यूज हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है।
लेकिन अभी के लिए मैं इतना बता दूं, आपका यहाँ पे इस पास ये जो RODC server deploy होगा, ये जो भी ब्रांच ऑफिस में हम लोग कर रहे हैं, उसमें किसी भी तरह के पासवर्ड को कैशे नहीं किया जाएगा, मतलब एडमिनिस्ट्रेटर का पासवर्ड इस पर स्टोर नहीं हो सकता, ठीक है। सर्वर ऑपरेटर का नहीं होगा, बैकअप ऑपरेटर का नहीं होगा, अकाउंट ऑपरेटर का नहीं होगा। तो इसमें सारे ये डिनाई डिनाई हैं। लेकिन आप अगर चाहते हैं किसी स्पेसिफिक यूज़र के या किसी ग्रुप के पासवर्ड को कैशे करवाना, वो आप करवा सकते हैं, वो हम लोग नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे, ठीक है, कि कैसे करना है। लेकिन अभी के लिए हमें इसमें कोई चेंजेस नहीं करेंगे, ठीक है। हमें किसी भी तरह के कोई पासवर्ड को कैशे नहीं करवाना है एडमिन का। तो I will use a same default use. तो डिफॉल्ट के साथ मैं जाऊंगा, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अच्छा, अब यहाँ पे नेक्स्ट करने के बाद ये जो ऑप्शन आया, यहाँ पे आपको क्या करना है, वो जैक का यूजर देना है। एक्चुअल में उस यूजर को राइट देना है जो कि RODC की इंस्टॉलेशन को परफॉर्म कर सके, ठीक है। आप पहले से सारी चीजें प्री कॉन्फ़िगर करके उसको दे देंगे, बस वो अपने यूजर नेम पासवर्ड को यूज करेगा फॉर इंस्टॉलेशन टाइम पे, ठीक है। यहाँ पे आपको उस यूजर को देना है। तो यहाँ पे लिखा हुआ रहा है तो simply administrator you should be specific group और देन इंडिविजुअल यूजर भी आप दे सकते हैं। तो आप ग्रुप भी दे सकते हैं और यूजर भी दे सकते हैं, बट मैं यहाँ पे कोई ग्रुप नहीं दूंगा। I will use Jack user name. So कैसे करेंगे, सो आप यहाँ पे सेट पे चले जाएं और यहाँ पे जैक को फाइंड कर लें, जे ए सी के, ठीक है। चेक नेम करेंगे तो ये जैक नेम हो गया, ओके करेंगे तो यहाँ पे देखिए जैक का नेम आ गया। तो आपको सिर्फ उस यूजर को यहाँ पे ऐड कराना है जिसको हमें जो सर्वर इंजीनियर जो वहाँ पे बैठा हुआ है एज एल वन इंजीनियर, उसका आईडी आपको यहाँ पे दे देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे एंड देन फिनिश। तो अब आप यहाँ पे गौर से देखें, मेरा RODC वाला जो सर्वर है वो यहाँ पे कॉन्फ़िगर हो गया है। और यहाँ पे कैसा आ रहा है, जो टाइप है वो अनकॉपीड आ रहा है, ठीक है, और अनऑक्यूपाइड आ रहा है, सॉरी। और ये देखिए जो आ रहा है ना यहाँ पे डाउन ग्रेड आ रहा है, यानी RODC के नीचे इस तरह का डाउन एरो बन के आ रहा है। तो मतलब ये अभी कैसा है, डिसेबल है, क्योंकि अभी RODC तो आपने डिप्लॉय किया ही नहीं है। तो ये आपने पहले से ही इस पे प्री कॉन्फ़िगर करके रख दिया, ठीक है। अब आपका काम यहाँ पे डन है, मतलब आपके एंड से अब आपका कोई काम नहीं है। बस आपको उस जैक को ये बोलना है कि भैया अब आप RODC install कर लीजिए और जो भी पासवर्ड वगैरह है आपने उसको शेयर कर देना है। पासवर्ड मैंने इसके अंदर आपको पता है मैंने A S D F at one two three रखा था जैक का, तो उसको ये user name and password share कर देना है और उसको बोलना है कि भैया अपना RODC install कर लो। अब उसको क्या करना रहेगा, ठीक है, अगर उसको नहीं आता तो आपको थोड़ा गाइड करना पड़ेगा, लेकिन उसको कैसे करना रहेगा उसके लिए मैं अपने इस मशीन पे आता हूँ 250 वाले पे, ठीक है। सबसे पहले आपको RODC, active directory domain services install करना है, जो कि मैं कर चुका हूँ, ठीक है। ऐड रोल फीचर्स पे जाके मैंने पहले install कर लिया था, अभी थोड़ी देर पहले हमने किया था। अब इसको मुझे क्या करना है, उसको डोमेन कंट्रोल में प्रमोट करना है। तो you can see the promote this server to a domain controller, इस पे क्लिक करना है आपको।
और यहाँ पे क्लिक करने के बाद अभी हम क्या कर रहे हैं, इस जो डोमेन है माई लैब डॉट लोकल, उस डोमेन के अंदर हम एक एग्जिस्टिंग Domain Controller ऐड कर रहे हैं, मतलब एग्जिस्टिंग डोमेन डोमेन के अंदर हम एक RODC डिप्लॉय कर रहे हैं, ठीक है। तो इसी डोमेन के अंदर कर रहे हैं, तो मैं पहले ऑप्शन के साथ जाऊंगा, लिखा ना ऐड अ Domain Controller, एक Domain Controller हम ऐड कर रहे हैं टू एन एग्जिस्टिंग डोमेन, मतलब माई लैब डॉट लोकल के अंदर, ठीक है। तो I will use my lab dot local, आपको अपने डोमेन का नेम देना। और यहाँ पे ये जो आप देख रहे हैं specify the credential the perform the specific operation, अब इस ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए जैक का यूजर नेम पासवर्ड, क्योंकि हमने जैक को राइट्स दिया हुआ है, तो I will go to change, और यहाँ पे आपको लिखना है आ, आपके डोमेन का नेम माई लैब डॉट, या फिर आप ऐसे लिख सकते हैं जैक, ठीक है, Jack at the rate my lab dot local. तो जो जैक का नेम है वो अपना डालेगा यहाँ पे, और माई लैब डॉट लोकल जो आपका डोमेन नेम है उसके साथ एट द रेट के साथ। पासवर्ड हमने क्या दिया था, A S T F at the rate one two three, I think यही दिया था ना, वन टू थ्री फोर दिया था शायद। ओके कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं, ठीक है, डन हो गया ये। अब यहाँ से हमें क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है, नेक्स्ट पे क्लिक करें यहाँ से। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ रहा है ऊपर, a pre created RODC account that machine name of the target server exist in the directory. तो ऑटोमेटिकली आपने पहले से सब कुछ कॉन्फ़िगर किया है, आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए use the existing RODC account, ठीक है, इस पे भी आप किसी भी चीज़ को अनचेक नहीं कर सकते। अब देखिए मैं यहाँ से अनचेक नहीं करूँगा क्योंकि मेरे पास राइट्स ही नहीं है, ठीक है, बस इतनी राइट्स दी है कि मैं इसकी इंस्टॉलेशन को परफॉर्म कर सकूँ, ठीक है। और यहाँ पे डिफॉल्ट साइट, यहाँ पे भी मैं कुछ चेंजेस नहीं कर सकता। अभी साइट एंड सर्विसेज के बारे में मैं कुछ डिस्कस किया नहीं, तो अब यहाँ पे आप यहाँ पे कुछ भी चेंजेस नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे active directory जो हमारा ये डायरेक्टरी सर्विस रिस्टोर मोड है, इसमें हमें एक पासवर्ड सेट करना है, ठीक है, ताकि जब मेरा active directory क्रैश हो जाए, गलती से कभी कुछ हो जाए, तो मैं उसको रिस्टोर कर सकूँ, राइट। तो अभी के लिए मैं पासवर्ड जो मेरे आ, कुछ भी हम पासवर्ड रख सकते हैं, तो मैं इसका password A S D A S D F at the rate one two three four ही रख देता हूँ, A S D F one two three four. यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ पे replication from any domain controller, तो देखिए यहाँ पे Domain Controller अपने आप आ गया मेरा, जो मेरा डीसी है, मेरे डीसी का जो नाम है, जो मेरा Domain Controller है उसका नाम है डीसी, ठीक है। ये जो मेरा Domain Controller था प्राइमरी वाला जिसका 49 आईपी था 1.49, उसका नाम है डीसी। तो आपको वहां से रेप्लिकेट कराना है या फिर आपको एनी पे रखना है, तो फिलहाल के लिए मैं एनी पे रखता हूँ अभी, ठीक है। इसके बारे में बाद में डिस्कस करूंगा मैं कि कैसे करते हैं। और यहाँ पे एक ऑप्शन और है इंस्टॉलेशन फ्रॉम मीडिया, ये भी हम लोग डिस्कस करेंगे फ्रॉम कुछ टाइम के बाद। मैं कहता हूँ कि आपको कोई भी चीज़ यहाँ पे मैं ऐसी ऐसी चीज़ें बताऊँ जो आपने कभी यूट्यूब पे देखी भी नहीं होंगी, ठीक है। तो क्योंकि ये सारी चीज़ें हम लोग मेथड यूज़ करते हैं, लेकिन किसी भी यूट्यूबर या फिर किसी भी ज़्यादातर जो ट्रेनर्स होते हैं वो चीज़ें स्किप कर देते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पे सारी चीज़ें डिटेल में सीखेंगे कि इसका यूज़ क्या है, इंस्टॉलेशन फॉर्म मीडिया, तो देखेंगे इसको भी हम लोग आ, कुछ आने वाले वीडियोस के अंदर, ठीक है। सो यहाँ पे मैं नहीं रखूँगा, यहाँ पे मैं कोई चेंजेस नहीं करूँगा। I will just click on next. Database का लोकेशन कहाँ पे स्टोर हो रहा है, यहाँ पे भी कोई चेंजेस नहीं करना है, नेक्स्ट, और यहाँ से नेक्स्ट, और यहाँ से इंस्टॉल, ठीक है। तो अब ये जो है RODC की इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। अब हमें इसमें लगेगा थोड़ा सा टाइम, तब तक के लिए मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ। जब ये वापस होता है कंप्लीट होके, तो फिर हम इस वीडियो को आ, वो करते हैं, ठीक है। सो तो देखो इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया है और ये आफ्टर थर्टी सेकेंड के बाद ये रीस्टार्ट होगा और रीस्टार्ट होने के बाद ये मेरा रेडी हो जाएगा एज अ RODC। तो वेट करते हैं, इसका रिबूट होता है, रिबूट होकर वापस जैसे ही आता है ये, उसके बाद हम वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो मैंने सर्वर को मेरा रिबूट हो गया और मैं देख सकते हैं पिंग भी आना शुरू हो गया है, ठीक है। तो मैं वापस से जो है सर्वर को एक्सेस करता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ लॉगिन करके, ठीक है। सो यहाँ पे मैं मोर पे जाता हूँ, एडमिनिस्ट्रेटर पे जाता हूँ और यूज़र का नेम क्या था, जैक, ठीक है। ध्यान से देखना भी कुछ चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे, जैक और at the rate my lab dot local user name वो था, पासवर्ड क्या था, A S T F at the rate one two three four, enter. तो ये जैक के आईडी से आपने लॉगिन कर लिया, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या मैं इसमें किसी भी तरीके की एडिटिंग या कोई ऐड यूज़र, कोई डिलीट यूज़र कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। Let's check. तो ये मेरा 250 जो है RODC है। मैं आपको सबसे पहले सर्वर मैनेजर ओपन होने दीजिए। सबसे पहले यहाँ पे सर्वर मैनेजर ओपन होगा, ये रहा। ओके, सो टूल पे आ जाओ, सारे ऑप्शन सारे active directory के, ठीक है। वो वही सर्वर है जो अभी हमने कॉन्फ़िगर किया 250 वाला, 250 आईपी है और इसका नेम मैं आपको दिखा देता हूँ RODC, ठीक है। राइट क्लिक प्रॉपर्टी, देखिए RODC आ रहा है, ठीक है, माई लैब डॉट लोकल। अच्छा, अब Domain Controller पे वापस चलते हैं अपने। ये मेरा 49, ये मेरा Domain Controller है, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे कैसा आ रहा था, डाउन एरो, अभी भी देखिए डाउन एरो आ रहा है। अब मैं जैसे इसको रिफ्रेश करूंगा, यहाँ पे रिफ्रेश बटन ये रहा आपका, ठीक है, ये आपका रिफ्रेश बटन है यहाँ पे, ये वाला, सॉरी एक सेकेंड, यहाँ पे मेरा ये मेरा रिफ्रेश बटन है, ठीक है, इस पे क्लिक करना है आपको। तो जैसे ही रिफ्रेश करूँगा तो देखना यहाँ पे ये डाउन एरो आ रहा है ना, ये वाला डाउन एरो, ये रिफ्रेश हो जाएगा और एग्जैक्टली ऐसा लुक आ जाएगा जैसे यहाँ पे आ रहा है। तो इसको यहाँ से करते हैं रिफ्रेश, देखिए, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले आ रहा था ऑन ऑक्यूपाइड आ रहा था, लेकिन आप कैसा आ रहा है, Read Only Domain Controller, ठीक है, रीड ओनली आ रहा है। तो इसका मतलब ये जो सर्वर है कैसा बन गया आपका, RODC बन गया है, Read Only Domain Controller, ठीक है। अब हम देखते हैं ये जो मेरा Domain Controller है, this is my primary domain controller. तो यहाँ पे मैं किसी भी तरह का यूजर कुछ भी क्रिएट कर सकता हूँ। तो मैं आपको दिखा दूँ, if I come to user and right click user, और यहाँ पे देखिए न्यू का ऑप्शन आ रहा है, देख रहे हैं न्यू, और यहाँ पे न्यू पे जाके मैं यहाँ पे एक और आईडी बना देता हूँ जॉन, ठीक है, और जॉन, एक second, J O H N, John बना दिया। पासवर्ड मैंने रखता हूँ A S D F at the rate one two three four, A S D F at the rate one two three four. Password next login uncheck करते हैं, नेक्स्ट करते हैं, फिनिश करते हैं। किसी भी तरह कोई इशू नहीं आया, ठीक है, क्योंकि ये मेरा मेन Domain Controller है। अब जो मैंने ब्रांच ऑफिस में जो मैंने स्टोर करवाया इंस्टॉलेशन, वहाँ पे जाके चेक करते हैं क्या यूजर क्रिएट कर पा रहा नहीं कर पा रहा। जैक की आईडी से लॉगिन हूँ मैं, दिखा देता हूँ आपको मैं। यूजर आईडी जैक, जैक अपनी आईडी से लॉगिन हो गया है, ठीक है। अब जैक क्या करने की कोशिश कर रहा है, सर्वर मैनेजर पे जाता है, सर्वर मैनेजर सर्वर, एक सेकंड, मेरा ये मेरे ख्याल से अच्छा ये रहा, ठीक है, सर्वर रिमोट एक्सेस लिया हुआ था तो मेरे ही सिस्टम का वो दिखा रहा था, ठीक है। ये मेरा सर्वर मैनेजर है। टूल पे चले जाएं और यहाँ पे आता है आपका active directory users and computer. आप यहाँ पे जाके भी कर सकते हैं, और मैंने आपको पहले भी बताया था, रन पे जाएं, D S A dot M S C type करें, ठीक है, डायरेक्टरी सर्विस एक्सेस। और यहाँ पे माई लैब डॉट लोकल आ गया है, और आप देखेंगे कि मैंने Domain Controller के ऊपर एक यूज़र बनाया था जॉन, वो यहाँ भी आ गया होगा। यूज़र पे जाएं, ये देखिए जॉन यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। लेकिन मैंने वो यूज़र अपनी आईडी से बनाया था, मैंने एज अ सिस्टम एडमिन बना सकता हूँ, बट जैक के पास राइट क्लिक करता है और यहाँ पे ये यहाँ पे राइट क्लिक करता है, देखिए यहाँ पे राइट क्लिक किया मैंने, कहीं पे भी न्यू का ऑप्शन नहीं दिख रहा आपको, देख रहे हैं। इसके पास राइट्स नहीं है कि ये किसी भी तरह का, क्योंकि ये database के साथ रीड ओनली। अच्छा, तो मैं किसी तरह कोई यूजर तो क्रिएट नहीं कर सकता। अब मैं जॉन पे आता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, यहाँ पे डिलीट का बटन आ रहा है, डिलीट पे क्लिक करके मैं येस करता हूँ। तो यहाँ पे क्या बता रहा है, you do not have the sufficient privilege to delete John और this object is your protect for the accidentally delete. तो राइट क्लिक प्रॉपर्टी, यहाँ पे नहीं आ रहा। तो मतलब आप किसी भी तरह के किसी भी यूज़र को आप डिलीट नहीं कर सकते, ना ही डिलीट कर सकते हो, ना ही आप किसी भी तरह का यूज़र क्रिएट कर सकते हो, कैन सी नहीं कर सकते, और ना ही कोई यूज़र क्रिएट कर सकते हो। So this is the advantage of the RODC। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ कमेंट करें, और कोई चीज़ समझ में नहीं आता तो प्लीज़, अ, बताएं मुझे कमेंट के अंदर, ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को कवर कर सकूं, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, जिसमें हम लोग कुछ और फीचर्स active directory के देखेंगे, ठीक है। तब तक के लिए bye bye, good night and सबा खैर।